नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश है आज 23 जुलाई दोपहर तीन बजे राजस्थान की खास खबरें। भजनलाल सरकार ने अगले एक साल में एक लाख भर्तियां करने की घोषणा की है, लेकिन भर्तियों के सिस्टम में बड़ी लापरवाही सामने आई है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड और आरपीएससी की ओर से पिछले कुछ महीनों में आयोजित भर्ती परीक्षाओं के प्रश्न पत्रों में बड़ी संख्या में सवाल डिलीट करने पड़े हैं। पिछले तीन चार महीनों में दोनों संस्थाओं ने सत्रह परीक्षाओं के फाइनल आंसर की जारी की। इनमें कुल 108 सवाल डिलीट किए गए। भर्ती परीक्षाओं की आंसर की की जांच में सामने आया कि चयन बोर्ड की ओर से जारी छह भर्ती परीक्षाओं की आंसर की में 45 सवाल डिलीट करने पड़े। वहीं आरपीएससी की ओर से जारी 11 पेपर्स की आंसर की में तिरसठ सवाल डिलीट किए गए। विशेषज्ञों के अनुसार इनमें सवालों के विकल्पों में मिलते जुलते ऑप्शन देने के कारण ये डिलीट करने पड़े। धौलपुर एसीबी की टीम ने सरमथुरा थाने में आठ हजार रुपये की रिश्वत लेते हुए हेड कांस्टेबल को गिरफ्तार किया है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक एसीबी की गिरफ्त में आया हेड कांस्टेबल केदार सरमथुरा थाने में तैनात है। उसने मारपीट के एक मामले में मदद करने की एवज में रिश्वत मांगी थी। परिवादी ने जिसकी शिकायत एसीबी में कर दी। सत्यापन के बाद एसीबी के एएसपी सुरेंद्र सिंह के नेतृत्व में टीम सरमथुरा थाने पहुंची, जहां एसीबी की टीम ने हेड कांस्टेबल केदार को आठ हजार रुपये की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया। एसीबी की टीम हेड कांस्टेबल से पूछताछ कर रही है। जोधपुर के जय नारायण यूनिवर्सिटी के बाहर प्रदर्शन कर रहे छात्र नेताओं को पुलिस ने बुरी तरह से पीटा। पुलिसकर्मियों ने छात्रों की लाठियों से पिटाई की और सड़क पर घसीटा। प्रदर्शन कर रहे पांच स्टूडेंट्स की तबीयत भी बिगड़ गई। वहीं पांच छात्रों को पुलिस ने हिरासत में लिया। दरअसल प्रदेश में इस बार छात्र संघ चुनाव होंगे या नहीं, इस पर अब भी सस्पेंस बरकरार है। छात्र संगठन के नेता इसे लेकर विरोध कर रहे हैं। इसी के चलते जोधपुर के जयनारायण व्यास यूनिवर्सिटी में भी एनएसयूआई समेत अन्य संगठनों की ओर से प्रदर्शन किया गया। छात्र नेता दोपहर 12 बजे जेएनवीयू के सेंट्रल ऑफिस के बाहर जुटना शुरू हो गए थे। भीड़ को देखते हुए यहां पुलिस जाब्ता तैनात किया गया और बैरिकेडिंग लगाई गई। छात्र नेता कुलपति के एल श्रीवास्तव को बुलाकर ज्ञापन देने की मांग करने लगे। पुलिस के समझाइश करने के बाद भी छात्र नेता नहीं माने। छात्रों को हटाने के लिए पुलिस ने इनकी बेरहमी से पिटाई की। राजस्थान में एसआई भर्ती परीक्षा पेपर लीक मामले में एसओजी की ओर से गिरफ्तार आरोपी विवेक भांभू के घर पर चूरू नगर परिषद की टीम ने बुलडोजर चला दिया। आरोपी विवेक भांभू ने पूनिया कॉलोनी में दो प्लॉटों पर अवैध रूप से पक्का निर्माण करवा रखा था। इस दौरान भारी पुलिस जाब्ता तैनात रहा। आरोपी विवेक भांभू एसआई भर्ती परीक्षा पेपर लीक मामले के मास्टरमाइंड यूनिक भांभू का छोटा भाई है। इसका एसआई भर्ती परीक्षा में चयन हो गया था। नगर परिषद के सहायक अभियंता रवि कुमार राघव के नेतृत्व में परिषद की जेसीबी, और ट्रैक्टर पूनिया कॉलोनी की गली नंबर 11 में पहुंचे। टीम एसआई पेपर लीक मामले में गिरफ्तार आरोपी विवेक भांबू के प्लॉट नंबर 114 और 115 पर कार्रवाई करने पहुंचे थे। इन प्लॉटों पर बिना परिषद की परमिशन के अवैध निर्माण करवाया हुआ था, जिसको जेसीबी की सहायता से ध्वस्त कर दिया। दौसा जिले के लालसोट में आरटीओ इंस्पेक्टर की गाड़ी से बजरी माफिया एक लाख चौंतीस हजार रुपये लूट ले गए। मौके पर उन्होंने आरटीओ महिला अधिकारी को जान से मारने की भी कोशिश की। ओवरलोड डंपरों को रोकने के बाद यह विवाद शुरू हुआ था। बड़ी संख्या में बिना नंबर वाली कार से आए माफिया दो डंपरों को भी छुड़ा ले गए। आरटीओ इंस्पेक्टर मुक्ता सोनी ने लालसोट थाने में बजरी माफिया के खिलाफ जान से मारने की कोशिश करने, राजस्व कार्य में बाधा डालने, सरकारी रुपए लूटने का मुकदमा दर्ज करवाया है। उन्होंने कहा कि बजरी माफिया के हौसले बुलंद हैं, वे पहले भी प्रदेश में हत्याएं कर चुके हैं। आज मेरी हत्या का प्रयास किया। सोनी ने बजरी माफिया बबलू उर्फ अकरम खान निवासी मलारना डूंगर दौसा सहित अन्य के खिलाफ मामला दर्ज करवाया है। पुलिस ने जल्द ही आरोपियों को गिरफ्तार करने का आश्वासन दिया है। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बारहवीं की प्रैक्टिकल सप्लीमेंट्री एग्जाम्स 25 से शुरू होंगे। ये परीक्षाएं 30 तक चलेंगी। बोर्ड ने एडमिट कार्ड जारी कर दिए। बोर्ड सचिव कैलाश चंद्र शर्मा ने बताया कि परीक्षा केंद्रों पर प्रातः आठ बजे से प्रैक्टिकल एग्जाम्स शुरू होंगे। परीक्षार्थी बोर्ड की वेबसाइट पर जाकर मुख्य परीक्षा 2024 का नामांक अथवा नाम या जिला दर्ज कर पूरक प्रायोगिक परीक्षा का नामांक, परीक्षा की तिथि एवं परीक्षा केंद्र की सूचना ज्ञात करें। प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकेंगे। नियमित परीक्षार्थी प्रवेश पत्र को अपने शाला प्रधान एवं स्वयं पाठी परीक्षार्थी अपने मुख्य सैद्धांतिक परीक्षा के केंद्राधीक्षक से अग्रेषित कराएंगे। परीक्षार्थी निर्धारित तिथि एवं परीक्षा केंद्र पर उसके द्वारा जमा करवाए गए पूरक प्रायोगिक परीक्षा शुल्क की रसीद, मुख्य परीक्षा प्रवेश पत्र अथवा अन्य कोई फोटो युक्त पहचान पत्र अपने साथ ले आएं। राजस्थान में एक बार फिर मानसून की बारिश तेज हो गई है। जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर, जालोर में अच्छी बारिश हुई। बाड़मेर, भीलवाड़ा में दो इंच से ज़्यादा पानी बरसा। चूरू में भी कई इलाकों में अच्छी बारिश हुई। मौसम केंद्र जयपुर ने आज चार जिलों में भारी बारिश का अलर्ट और तीन जिलों में तेज बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। कुल तीस जिलों में बारिश की संभावना जताई गई है। राजस्थान में मानसून की अब तक बारिश सामान्य से तीन फीसदी कम हुई है। मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर के निदेशक राधेश्याम शर्मा ने बताया, एक लो प्रेशर सिस्टम अभी छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश के ऊपर बना हुआ है। मानसून की ट्रफ लाइन अजमेर, जैसलमेर से होकर गुजर रही है। इन दोनों सिस्टम की वजह से अगले दो तीन दिन राजस्थान में मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना है।
भीलवाड़ा में बीएड का एग्जाम देने जा रही स्कूटी सवार दो छात्राओं को ट्रेलर ने टक्कर मार दी। हादसे में एक छात्रा की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि दूसरी गंभीर घायल है। घटना मांडल थाना इलाके में भीलवाड़ा मांडल हाईवे पर हुई। सूचना पर घटनास्थल पहुंचे मांडल थाने के हेड कांस्टेबल नारायण लाल ने बताया कि रूपी देवी कन्या महाविद्यालय की छात्रा 22 वर्षीय कृष्णा मीणा अपनी सहेली 22 वर्षीय खुशबू मीणा को स्कूटी पर लेकर मांडल से भीलवाड़ा शहर स्थित कंचन कॉलेज जा रही थी। दोनों का बीएड फोर्थ सेमेस्टर का एग्जाम था। टेलीफोन एक्सचेंज के पास तेजी से आ रहे ट्रेलर ने उनकी स्कूटी को टक्कर मार दी। कृष्णा निवासी मोतीपुरा बूंदी की मौके पर ही मौत हो गई। खुशबू निवासी निमोद बूंदी घायल हो गई। कृष्णा यहां किराए का कमरा लेकर रहती थी। वहीं पुलिस फरार ड्राइवर की तलाश में जुटी है। हनुमानगढ़ में पत्नी की हत्या करने के बाद पति थाने पहुंचा और बोला, मैंने हत्या कर दी, शव घर में पड़ा है। पुलिस मौके पर पहुंची तो चारपाई पर महिला का शव पड़ा था। मामला जंक्शन इलाके में सुरेशिया के वार्ड नंबर छप्पन में सौ फीट रोड का है। थाना प्रभारी सतपाल बिश्नोई ने बताया कि आरोपी 30 वर्षीय रमेश कुमार ने 28 वर्षीय पत्नी एकता देवी की हत्या कर दी। उन्होंने बताया कि घड़साना का रहने वाला रमेश कुमार सुरेशिया के वार्ड नंबर छप्पन में किराए के घर में पत्नी एकता देवी और तीन बच्चों के साथ रहता था। एकता का पीहर सुरेशिया में ही है। महिला के पिता मोहनलाल की रिपोर्ट पर रमेश के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज किया गया है। शुरुआती पूछताछ में आरोपी ने बताया कि उसे पत्नी के चरित्र पर शक था। हालांकि जांच के बाद पता चलेगा कि सच्चाई क्या है। किडनैपिंग फिरौती मामले में जोधपुर पुलिस का वांटेड पाली जिले के सुमेरपुर में महिला रेंजर के घर में छुपा मिला। सुमेरपुर पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया और जोधपुर पुलिस को सूचना दे दी। अब वन विभाग ने रेंजर सहित दो महिला कर्मचारियों को तलब किया है। दोषी पाए जाने पर दोनों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। एसएचओ भारत सिंह रावत ने बताया कि जोधपुर की विवेक विहार पुलिस से मैसेज मिला कि वांटेड अपराधी सांचोर जालोर निवासी 26 वर्षीय सुरेश बिश्नोई सुमेरपुर में छुपा है। सुरेश को सुमेरपुर क्षेत्र के वन विभाग में लगी रेंजर सीमा बिश्नोई के घर से पकड़ा गया। मामले में सहायक फॉरेस्ट भगवती बिश्नोई की भूमिका भी संदेह के घेरे में है। दोनों महिला कर्मचारियों को डीएफओ ने तलब किया है। वन विभाग पाली के डीएफओ बाल मुर्गन ने कहा कि वे दोषी पाई गई तो कार्रवाई की जाएगी। चूरू शहर के कोतवाली थाना क्षेत्र के वार्ड 15 में घर में अकेली महिला से बेटे के दोस्त द्वारा रेप करने का मामला सामने आया है। महिला थाने में महिला की रिपोर्ट के आधार पर रेप और एससी एसटी का मामला दर्ज किया गया है। महिला की रिपोर्ट में बताया कि 16 जुलाई को उसका बेटा मजदूरी के लिए गया था, मैं घर पर अकेली थी। दोपहर को बेटे का दोस्त वार्ड 36 निवासी लक्की राजपूत घर में आया। उसने आते ही कुंडी लगा दी और मेरे कमरे में आ गया, मुझे बिस्तर पर ले गया। मना करने के बाद भी उसने मेरे साथ रेप किया। वारदात के बाद वह घर से भाग गया। जाते समय धमकी देकर गया कि अगर किसी को बताया तो मां व बेटे को जान से मार दूंगा। पुलिस मामले की जांच कर रही है।